नमस्कार मैं हूँ संजे शर्मा आप देख रहे हैं 4PM रियूज नेटवर्क देश में राजीती बहुत गरम है इंडिया यानी विपक्षी दरों का मोर्चा प्रधान मंतिरी जी के खिलाफ अविश्वास प्रस्तावर लेकर आया है संसद में उस पर बहस हो रही है बहुत गरमा-गरम बहस हो रही है भाट की जन्ता पाटी के अफसांसे दोनों मंतिरी को ने बात करी विपक्ष ने आरोप लगाये लेकिन हर बार की तरह मुझे आद प्रधान मंतिरी जी शंसत में दिखाई नी दिये मैं अभी तक नहीं समझ पाया कि प्रधान मंत्री जी को ऐसा संसद से क्या नाराज़ गी है वो संसद आना क्यों नहीं चाहते है भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोगतंत्रिक देश माना जाता है हमारे हाँ लोगतंत्र की जड़ें बहुत घहरी हैं बहुत मजबूत हैं संसद मंदेर होता है संसद कोई मन की बात कहने वाला रेडियो नहीं है जिसका स्विच आपने आउन किया और आफ किया बात शुरू हो गई और बात खतम हो गई अपके एक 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 चालिस करूँ लोगों का प्रतिनिदित करता है भारत का संसद लोग चुन-चुन की में अपर्ट पार्लियेमेंड भेशते हैं और वह अपना नेता चुनती है जो देश का प्रधानमंत्री हो जाता है यह बात अलग है कि भारतिया जंता पार्टी के संसदों की इतनी हैसियत नहीं रह गई है कि वो अपने प्रधान मंत्री से कह सके हैं प्रधान मंत्री जी आप संसद में आ जाया कर यह अच्छा नहीं लगता उनकी इतनी भी हैसित नहीं है कि वो यह कह सके प्रदान मंत्री जी की छेटिके लोग कहते हैं कि हमारे प्रदान मंत्री संसद में आते क्यों नहीं है, संसद अच्छी क्यों नहीं लगते हैं, अब वो यह तो कह नहीं सकते हैं कि प्रदान मंत्री जी को लगता है कि संसद में बैठने वाले लोग उनके इस्तर के नहीं है प्रधान मंत्री अपना कत थोड़ा बड़ा समझते हैं समझें भी क्यों ना भारती जन्ता पार्टी के राष्टी अध्यक्ष जेपी नडड़ा उन्हें देवताओं का देवता कहते हैं अध्य ओंध बहुत सिनर जयलिस्ट हैं और दिल्ली में सत्थ्थ गलियारों के बहुत करीब हैं चोसी सालों से जदा उसता में विपाक्ष में तमाम मंत्रियों के सांसदों से से बड़े करीबी रिष्टे रहें उनके उन्होंने मुझे एक वाक्या बताया कि एक मेंबर आप पार्लियमेंट प्राइम मिलने जाते हैं तो नेचरली आप इस्तुती गान शुरू करते हैं कि आपका बहुत अच्छा चलना है बहुत अच्छा चलना है प्रदान मंत्री जी अच्छा क्षा मेरे वारे में क्या सोचती में अब उन सा नसर ची ने कहा कि हजूर की बहुत अच्छा सोचती है ऑस प्रदान मंत्री जी ने का यह और अश Гों क्या सोचती है वह जो यह कहते हैं कि भारत का दुनिया में ना Means नाब पूंचा कि उंचा हो गया इस तरह प्रदान मंत्री जी ने दो तीन वार और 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 का और विचारों पर और के बाद समझ में नहीं आया तो सिर्थ प्रदान मंन्तिर जी करें बार-बार और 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 में कितना सुझे ने कहा तुम जंता की नवजभ नहीं पकडपािए तो हैं तुम जानते नियना जंता मुझे भगवाण समझती। प्रदान मंत्री जी के जो लक्षण है उसमें ये गलत पहिमी दिखाई देती है कि वो अपने आपको ईश्वर का दूर समझ बैटे हैं क्योंकि उनकी चमचागिरी करने के लिए उनके पार्टी के राष्टिय द्यक्ष जेक्विलंडा मौजूद हैं जो उन्हें देवताओं मंत्री का आज वो चेहरा देश को दिखा दिया जिससे देश लज्जित हो गया पूरी दुरिया में देश का सर शरम से जुक गया मैं देख रहा था मैं सच बताना हूं मेरा खून खौल गया मुझे लगा ये बात मैं कहूंगा जरूर अपने दर्शकों के सामने कहूंगा कि छोट पर कूंगा एलानिया कूंगा कि लोकसवा अध्यक्ष मुझे बुला के दंडित करना चाहे तो मुझे सीकार है मंत्री मेरे खिलाब विशेशादिकार प्रस्ताव लाना चाहे तो वो मुझे सीकार है लेकिन मैं जरूर कहूंगा कि आज जो वीडियो में आपको एक मंत्री का दिखाने जा रहा हूं वो सड़क चाप गुंडे से जादा नहीं है और मैं एलानिया इस बात को कहूंगा कोई भी परणाम और तब भी कहूंगा इतना निमनस्तर सिर्फ और सिर्फ जोदीजी कर सकते हैं कि ये गुंडे को गुंडे वालि भाशा बोलने के लिए मंति बना सकते हैं और वो लोग तंत्र के सबसे बड़े मंदिर में गुंडवाली भाशा बोल सकता है अदम गोंड भी बहुत शांदार शायर हुए है शायद उन्होंने सोचा होगा कि जब विधान सवा में लोग सवा में गुंडे आ जाएंगे तो एक कवता लिखिया उन्हें वो मैं कवता आज आपको सुनाना चाहता हुए बड़ी फिर्मस लाइने हैं मतलब मैं शायद इंटर इंटर पढ़ लाओंगा मैं तवसे वो लाइने में ले सुनी है और मुझे बहुत अच्छी लगती है कि लोक तंद्र का इतना सटीग चित्रण विधाम सवाओं का लोक सवां का इतना बहुत्री चित्रण सिर्फ अदम गोंट भी जैसा शायर ही कर सकता है वो कभी कर सकता है काजू भुने प्लेट में काजू भुने प्लेट में विस्की ग्लाफ में उत्रा है राम राजाज विधायक निवास की अब विधायक निवास की जगे आप इसको संसद के सदस्यों के घर कह सकते हैं या कुछ और जग पक्के समाजवादी हैं तसकर हो या डखैत इतना असर है खादी के उजले लिवास में उत्रा है रामराज विदायक आजादी का वो जश्न मनाएं तो किस तरह आजादी का वो जश्न मनाएं तो किस तरह है जो आ गए फुटपात पर घर की तलाश में उत्रा है रामराज विधायक नवाद में पैसे से आप चाहें तो सरकार गिरा दें संसद बदल गई है यहां की नक्षास में जंता के पास एक ही चारा है जंता के पास एक ही चारा है बगावत यह बात मैं कह रहा हूं खोशो हवास में और आज इस मंत्री का बयान सुनकर मुझे सच में लगा कि जंता के पास एक ही चारा है बगावत यह सुनवा रहा हूं मैं केंद्रिय मंत्री दलायंड राने का आज का संसद में दिया गया भाशन भाशन के तौरान उनकी सड़क शाब गुंड़ई देखिए किस तरह वो ए एक मेंबर और पालियम बेंट को धमका रहे हैं कह रहे हैं बताओं केरी अवकाद बताओं तीन साड़े तीन निट का वीडियो है जरूर सुनिये जाहसे आपको पता चले जिससे आप जान सकें कि आपके बड़ी-बड़ी बाते करने वाले नेत्रत ने आपको कैसे गुंड इस मान सबमान बेच रहे हैं नराय अडारे का वीडियो सुनिये और समझ आई क्या मान सकता है इस तो आपको करना पड़ेगा जी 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 प्लीज अध्यक्ष्ण मौदै अविश्वास के प्रस्ता उपर इस सजान में काफी बन्नेवर का भाशन में ने सुना अब उसके बाद अभी अभी शिवसेना उद्धाव ग्रूप के अर्विद सावन जी का भाशन सुनते वक्त मुझे लगा कि मैं दिल्ली में ने महाराष्ट में विदान समय में बैटाओ कि इसले अभी आपका सुना ना मैं आदे मत्री जी बोली जी अध्यक्ष्य महोदैं अविशवास का प्रस्ताव पे उन्हों ने उसके पहले सन्मानीय शिंदेस साफ ने जो विचार रखे उनको उत्तर देने का काम किया आर उन्हों ने हिंदुत्व की भाशा की उसका शिवसेने का इनका गड का उद्धवजी गड काग रूप का अब हिंनुत्व किस तर्रका है उसका भी बारे में उन्हेंने कुछ काहा अब हिंदूत्व के बारे में इतने हो हिंदूत्व चाते हैं उनको अधिका है तो रुट कि जब उनीश को सत्ता पाने के लिए भारतिया जंदा पाड़ी को छोड़ कर उस वार पावार साथ के साथ गए जब हिंदुत्वा याद नहीं है नहीं आया याद है सर अभी ओ एक एगविट सर ओ हिंदुत्वा अर असली शीवसेने के बार कर रहे हैं ये शीवसनमे कब आया मैं 1968 का शीवसेनी कूब था तुमें निस वा है यह न अरे बाइठ टिछे बैठ अरवार बाट टीछए जी बाइठ बार राइठ मंत्री जी लीज नो उनका बेटेश मोन अ कुलिवर वैक्ति टुपनिजी बचिये प्लीज वायक्ति टुपनीसे पचिये प्लीज सब अभी यो भारत्य जंता पार्टी माननी एक नए अरे पार्टी बदने को भी ताखत लगता है तुम लोग को छोड़के गाया ना मानने मंत्री जी इधर इधर एटरेस दाचेर ओंली मैं पार्टी छोड़ा ना ये 220 लोग ने प्रोटेक्शन लिया तो 220 लोगों ने हो गया ये क्या बात करते है अभी थैंक्यू सब अभी कुछ नहीं बच्चे अभी बच्चे नहीं है खाली आभी जो आवार आ रहे आ रहे अभी आपने देखो महारास्त में कहां तक है कभी डूबने वाले वहीं देखो मगर भारत्य जनता पाटी और वानने पंत्रदान जी आमारे मानने आमीच शाह इनके उपर उंगली भी बताया ना तैंक्यू तो तुमारी आउकत महीं निकालूंगा इस शीरिके श्री मरं जी खरुआ अब वर्षा का दिल्सात्र है थोड़ी गड़ड़ा है थोड़ी बारिश। यह लग रहा है कि यह हो नहीं है कि बैठिये अभी अरे कई बैठिये तो सही बैठ जाइए बैठिये आप तो बैठिये अब बारा तेरा जिन तो क्यों गड़गड़ाट हुई है अब तोड़ी पूंदा बांजी और उसका अनंद लीजिए कड़वा मत करिए प्लीज सुना आपने कल्पना कर सकते हैं यह भारत सरकार का मिनिस्टर है कि सोच सकते हैं आप भारत सरकार का मंत्री यह गुंड़ई वाली भाशा संसक्त के अंदर कर सकता है बैठ जा बैठ जा तेरी अपाद देखूंगा यह यह महले के गुंड़े करते हैं लेकिन मोधी सरकार का मि और भाशा तो आज जिस सांसर से बीजेपी ने शुरुआत कराई निश्रीकान दुबे और उन्होंने भी आज अपना इस तर दिखाया मैं कहना नहीं चाहता है सांसर की मर्यादा है लेकिन निशिकान दुबे कार्पॉरेट जगत के लाइजनर के रूप में जाने जाते हैं सोशल वीडिया खंगाल के देख लिए एसार कंपनी से लेकिया मानिय अडानी तक लंबा उनकी एक लिस्ट है जब जो संसर्थ में बोलत संसर्थ में निशिकान दुबे का एलानिया बयान सुनिये जंतादल यूनाइटिट को मैंने फंड अरेंज कराया है संजय मिश्रा जी की एडी सुन रही है क्या शिवू सोरेंड के बेटे हमें सोरेंड को एडी का नोटिस भेजने वाले अब क्या पूछेंगे निशिकान दुबे से की जे डी उ को तुमने फंड दिलवाया तो दिलवाया तो निशिकान दुबे जिन बातों के लिए जाने जाते हैं निशिकान दुबे जिन बातों के लिए बदनाम हैं निशिकान दुबे पर फिक्सर होने का जिन चीजों पर आरोप लगता रहता है निशिकान दुवे के कार्पूरेट जगत के घरानों की और उनकी लाइजनिंग की बाते होते रहती हैं, आन निशीकान दुवे ने ये कहके खुद थाविच कर दिया, कि उनकी धूर बरोदी जेडी यू को उने फंड उपरब कराया था, सुनिये खुद निशीकान दुवे के मूँ से, और उस वक्ता मैं एक चीज और खुलासा कर देना चाहता हूं, कि जेडी यू को, जेडी यू को, यदि सबसे ज़्यादा किसी ने फंड करवाया होगा, तो यदि दो चार पाँच आदमी होंगे, तो उसमें एक नाम निशीकान दुवे का भी, आप मेरा अभी रोद कर रह वायर भी लिखती हैं, देश की बड़ी फाइल ब्रांड पत्रकार हैं, कॉंग्रेस की जब सरकार्टी मनमौन सिंग की, मनमौन सरकार उन से दुखी रहती थी, भाजपा दुखी रहती है, क्योंकि बहुत बेवाक लिखती हैं, दस लाक लोग तो उनको टूटर पर फालो कर होते हैं, निशिकान दुवे की कथित फरजी डिग्रियों, उनकी कंपनियों से लाइजनिंग, ऐसी तमाम बाते रोणी ने टूटर पर खुडा सकिया, रोणी ने ये भी लिखा कि बड़ा मनूस आमसद हैं, जिसके संग रहे, उसकी लुटिया डवो दिया एक लंबी लिस बताई, रोणी ने मुझसे बात करते करते, पहले रोणी को सुनीए, रोणी ने मुझसे बात करते करते, क्या का निशिकान दुवे, आज लोग सवा में निशिकान दुवे आपका नाम ले रहे हैं और कह रहे हैं कि निशिगान दुवे को आप से इतनी समस्या क्या है जो आप पे ऐसा आरोब लगा रहे हैं। कि हम पत्रकार हैं और पत्रकारिता करते हैं तो हमने भी निशिकान दुवे से मैंने भी उनसे कुछ सवार पूछे थे उस इशू को लेके। कुछ महिलाओं के बारे में करी थी जो अगर आपको याद होगा उसको कुछ किसी को मैनाव ने लेना चाहती हूँ उन्होंने दो महिलाओं को वो ये नगरवधू करके संबोधित करा था तो वो भी बहुत ही कांट्रोवर्शल हो गया था क्यूंकि मैं एक महिला हूँ तो मुझे लगता है कि इस ताइप अफ लैंग्विट सब्सक्राइब करना चाहिए तो मैंने भी कंडेम करा था और निशिकान दूबे कि प्राब्लम यही है कि जो सवाल हमने उठाए थे और जो हमने उनके बारे में बोला था उसका वो जवाब नहीं दे सकते हैं तो मुझे नहीं पता मतलब उनको शायद सुवेश अपना आया होगा या सोचा होगा कि तो इसका मतलब कोई अगर आप मुझसे पूछे उन्होंने ये क्यों बोला ये शायद उनका मानसिक संतुलन ठीक नहीं है रोनी जी आपने एक बाद ट्विट किया था और ये लिखा था कि निशिकान दुबे जिन जिनके संग रहे हैं कई लोग कहते हैं जिनके संग रहे हैं उनकी मुझे पता सकते हैं कि आप tap between lli नीशीकान जी के बारे में और आपको पता है आप भी डिली आते रहते हैं आपको पता लटएंड डिली में कैसी कैसी बाते होती हैं तो बोला Unitech वाले, Sanjay Chandra वगेरा के बारे में बोजते हैं, जब इन्होंने निशिकान दूबे जैसी दोस्ती बढ़ाई, पूरी फैमिली अफ जेल में बैठी है, रुयास का पूरा बिसनिस ढूब गया था, और राजना जी का जो फर्स तर्म था, as BJP President, एक बार मुझे कोई बता रहा बहुत successful career था, बाजपा को उन्होंने जीत दिलवाई, तो यह बोला जाता है, आपको तो पता है कि politics में और power corridors में लोग superstitious होते, तो यह बोलते हैं कि जिनके जिनके साथ निशिकान दूबे जी, जैसे आलोग वर्मा, previous CBI Director, वो निशिकान जी के बहुत close थे, और वो कितने बड़े officer थे, वो Delhi के police commissioner रह चुके थे, और इतने important उनकी position सी, आज उनको शायद pension तक नहीं मिल रही है, तो यह बोला जाता है कि जिनके साथ निशिकान जी जुड़े हुए है, उनका एक भसमासुर टाइप का effect होता है, तो यह, मतलब यह obviously, this is something that is said in Delhi, तो मैंने बस वही ए meditate करा होगा, इसलिए वो इतने बेवुनियाद accusations में कर रहे थे, पर्लेमेंट में, रोनी जी यह, एक social media पर एक बात बहुत ज्यादा चर्चा में लिखी आती है, निशिकान के लिए, कि वो SR गुरुप के लिए, लाइजनिंग किया करते थे, इन बातों में क्या को सच्छा ह है, कि मुझे नहीं पदा वो क्या लाइजनिंग करते थे या नहीं करते थे, यह तो जरूर पता है कि उनके, उनका corporate world से, मतलब काफी लोगों के साथ equations अच्छे रहें, शायद वो SR में डिरेक्टर थे, मुझे चेक करना पड़ेगा, पर I'm not very sure, क्योंकि मैं, मैं बिना किसी you know, concrete proof black and white हाथ में नहीं हो, तब तक मैं कुछ on record बोलना नहीं चाहती हूं, लेकिन हा, निशिकान जी पे काफी कुछ papers जल्दी आ रहे हैं, तो उसके बाद पता चल जाएगा कि वो क्या करते थे, क्या नहीं तो यह रोणी सिंग ने निशिकान की लिए का, तो निशिकान ने यूयार्ट टैंस की एक खबर का हवाला दिया, पादिया में लोडी कहा, कि नियार्ट टैंस के छपा है, निउज किलिक का, और पत्रकार शर्मा, स्वाती चतरवेदी, रोणी सिंग का, यह निज चपा ही कॉंग्रेस ने विरोध किया, तो नाम निकाल दिया गया, और रोणी सिंग ने चैलेंज किया कि हिम्मत हो सांसर्जी में, तो बहार आके मेरा नाम लेके बताए, मैंने निश के लिए कभी काम नहीं किया, कभी पैसे नहीं लिए, बहार आएं क्योंकि संसर्द में आप जो यदि दियूज क्लिक का नाम यदि डिलीट रेस्टोर हो गया, कॉंग्रेस को क्या समस्या साथ, दियूज क्लिक आपका कौन लगता है, पुरकास्त का नाम यदि रेस्टोर हो गया, पुरकास्त आपका क्या लगता है, रोहनी सिंग, अभिसार सर्मा, या कोई भी मान लिज कि परवारबाद के उपर बोल रहे था बढ़ वा Member की बाते कर रहे थे और लोग समझ नहीं पाए कि निश्रिगान दुबे परवारबात की बात करते करते राजनार सिंग पर क्यों चले गए कि और सबसे मज़िदार बात कि राजनार सिंग्हें बड़े करीब हुआ करते थे लिश्रिगान दुबे ने आज भारतिय जनता पार्टी की वह फजियत कराई वह फजियत कराई प्रद्धान मंत्री की तुलना द्रॉपदी से करते आपको यकीन हो रहो हो ना हस रहोंगे ना आप मैं आपको जादा नहीं को सीधा मेरी शिगान दुबे की बात सुनवाता हूं आपको हसी आएगी कि कैसे कैसे सामसत पालिया मेंटे पहुंच जाते हुए मैं अध्यक जी मैं अध्यक जी अपनी बात महाभारत से खतम करना चाहता हूँ महाभारत में महाभारत का एक बड़ा कहानी है सब कि द्रोपदी का चीरहरन हो रहा था और पूरे चाहे कौरब पक्ष के लोग हों चाहे पांडब पक्ष के लोग हों वो सभी जो है चीरहरन को देख रहे थे अध्यक्ष महोदे आज मानने प्रधान मंत्री जी ये लोग नहीं समझेंगे सर ये लोग इसलिए नहीं समझेंगे कि माने प्रधान मंत्री जब परिवार बात की बात करते है न तिनको लगता है कि परिवार की बात करते है माने प्रधान मंत्री जी परिवार की बात नहीं करते है वकील का बेटा वकील हो जाए क्या दिखते है IS का बेटा IS होता है सर यहां DGP, DG हैं आर्पीअब के, वो IPS भी हैं, उनके दोनों बेटे IS बने सर, जो अपनी योगिता चमता के साथ आते हैं, परिवार को परिवार को परिवार को, वो क्या कहते हैं, आज मेरे यहां का नेत्र क्यों क्या है, माने प्रदान मंत्री जी गरीब परिवार से, माने न मिनिस्टर हैं सर, जिनके आगे पीछे जो है, कोई पॉलिटिक्स में नहीं है, हमारे जैसे लोग हैं, क्या है कि यहां जितना परिवार है न, वो इनके पीछे हैं, जो की परिवार का आदमी नहीं है, और वहां समस्या यह है, कि वो सभी परिवार बाद जो है, वो उनका ज आज जो यह अविश्वास प्रस्ताव है उस आदमी के खिलाफ है जिसने की लोगों को मकान मना के दिया आज अविश्वास प्रस्ताव उस ब्यक्ति के खिलाफ है जिसने सोचाले दिया आज अविश्वास प्रस्ताव उस आदमी के खिलाफ है जिसने सबों के घर में उजाला तेर लाने की कोसिस की गरीब के खिलाफ है और जितने बहास होंगे सर हो मान्य प्रधानमंधिटिघी को मादी प्रधानमंतिटीची की नीटियों का झीर करेंगे जैसे द्रौपदी का झीर हन्एर होगा हुआ है मैं आपको पर कहना चाहता हो इतियास से कि यह राम संदिर बना दिया हो 377 जो हमारी थी धारा उसारे तो हमने बनाई दिया मैं केवल इतना कहता हूं सर कि जब द्रोपदी का चीर हरन हो रहा था तो भिष्म पिताम क्रिपाचार द्रोणाचार धृतरास जैद्रत चाहे वो युदिश्टिरों चाहे वो अर्जुनों सभी माउन धारन किये वे थे आज यदि माने प्रधार मंत्री जी का गौव गरीब किसान के हितैसी का आप ची रहन करेंगे तो जिस तरह से ना धृतरास्ट बचा ना दुरियोधन बचा ना भिष्म पितामा बचे ना अर्जुन बचा रेइजिस्टिर बचा आप में से कोई भी बच नहीं आईएगा हम चार सा सीट के साथ वापस आएंगे इन्हीं सब्दों के साथ जाहिए इन जेवाकिए सुना आपने यह हैं निशिकान तुबह आप सोचिए कि संसद का इस्तर क्या हो गया है यह संसद होती है आपके मेरे दुख-दर्द की विकास की बात करने के लिए लेकिन यहां Member of Parliament इतनी फिजूल की बाते कर रहे हैं मंत्री गुंडो वारी भाषा बोल ले क्या किया जाए आप सोच सकते हैं संसद चलाने में हर मिनट पर लाकुर रुपय खर्च होती है मेरे और आपके टेक्स का पैसा है इन नेताओं को कोई फरक निपरता हूं बलेहार लाई है ऐसे नेताओं कि अब भी वक्त है सोचिए इनके मकड़ जाल से निकलिए इनकी गंदगी से निकलिए कम से कम पड़े रिखे लोगों को लाई है अटल व्यारी बाच्पई जैसे लोगों से संसद की गर्मा बढ़ती भी बोलते तो अच्छा लगता है और अब यह स सरकार को सोचने पर मजबूर करेगा अपनी राइसे जरूर अबगत कराईएगा शुक्रिया थेंक्यू